Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज फिर से मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर के आया हूं एक और इंटरेस्टिंग ब्लॉग। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं, शेयर करने वाला हूं आप सभी लोगों के साथ में you know अपने थॉट्स, you know अपने एक्सपीरियंसेस, ऑब्जर्वेशन एंड रिसर्च के बेस पर। दोस्तों आज का जो वीडियो है ये टारगेट करता है उन सभी लोगों को you know जो जो सैलरीड पर्सन है, राइट, जो अपनी अर्ली ट्वेंटीज़ में है, अर्ली थर्टीज़ में है एंड अब एक जॉब ट्रैप से वो बाहर निकलना चाहते हैं, कुछ अपना ट्राई करना चाहते हैं। आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे की you know regular भाग दौड़ से वो बाहर निकलना चाहते हैं और एक फ्री ज़िंदगी जीना चाहते हैं, राइट। ये दोस्तों दोस्तों ये आ, दोस्तों वीडियो जो है high paid salaried high high paid salaried लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं है, because उन्हों वो स्ट्रगल फेस नहीं करना पड़ता है जो ज़्यादातर लोग you know maximum लोग जो लिमिट जो नॉर्मल एवरेज सैलरी जो पाते हैं पंद्रह बीस पच्चीस तीस हज़ार रुपये, उन्हों को जो स्ट्रगल फेस करना पड़ता है, राइट। एंड इसके अलावा दोस्तों जो बिजनेस ओनर है, इन्वेस्टमेंट है, सेल्फ एम्प्लॉयड जो लोग हैं, उन लोगों के लिए भी ये पर्टिकुलर वीडियो नहीं है, राइट। Because uh, दोस्तों मैं भी अपनी अर्ली थर्टीज़ में हूँ एंड अर्ली ट्वेंटीज़ से मैं अपनी ट्वेंटीज़ uh, से मैं निकल चुका हूँ। Twenty I am twenty eight now, मैं अट्ठाईस uh, की उम्र का हो चुका हूँ और uh, एक फ़ादर भी हूँ, हस्बैंड भी हूँ। तो uh, अपना जो वीडियो है दोस्तों मैं स्टार्ट करना चाहूँगा शाहरुख खान जो है लेजेंड जो है उनका एक you know speech की एक बात बहुत बेहतरीन लगी मुझे और बिल्कुल फिट बैठती है हमारे इस इस पॉइंट को समझाने के लिए, राइट। दोस्तों उनकी एक बात है, उन्होंने एक स्पीच में कहा था कि do not become a philosopher until you're rich, right. इसको हम कई एस्पेक्ट में ले सकते हैं, जिस तरीके से कि आप तब तक किसी को you know ज्ञान ना दें जब तक आप खुद ज्ञानी ना हो, राइट। कहने का मतलब है आप किसी को इन्वेस्टमेंट के तरीके ना बताएं, ज्ञान ना दें कि आप इधर इन्वेस्ट कीजिए उधर इन्वेस्ट कीजिए, जब तक कि आपने खुद अच्छे रिटर्न्स ना प्राप्त किए हों और you know तुक्के में नहीं, लंबे समय तक आपने रिटर्न्स पाए हों, राइट। जब तक आप एक अच्छे पिता ना हो तो किसी और इंसान को किस तरीके से अच्छा पिता बनना चाहिए इसकी सलाह ना दें, राइट। एक अच्छा पति, एक अच्छा बेटा, ये सारी की सारी चीज़ें you know क्योंकि ज्ञानियों से दुनिया भरी पड़ी है। तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, लगभग लगभग तीन साल से ज़्यादा का वक्त हो चुका है you know मैं इस जॉब ट्रैप से बाहर आ चुका हूँ। कोई भी ये नेटवर्क मार्केटिंग वाली वीडियो नहीं है, एम एल एम नहीं है, कोई भी बुलशिट नहीं है, ट्रेडिशनल चीज़ें हैं जो करने को मैं आपको बोलूँगा। ट्रेडिशनल बिजनेस है जो शुरुआत से लोग करते आ रहे हैं, you know ancient time से, एंशिएंट टाइम बहुत ज़्यादा एंशिएंट नहीं, एंशिएंट नहीं मतलब पुराने समय से जो लोग करते आ रहे हैं, राइट। और बहुत सारे लोग अभी भी सक्सेसफुली कर रहे हैं and they are just living their life in their own ways, right. तो दोस्तों uh, और एक चीज़ मैं आपको और बोलूँगा, जैसे ही आप जो मैं चीज़ आपको करने को बोलूँगा वो आप करेंगे तो दोस्तों आपका जो माइंडसेट है ना वो भी चेंज हो जाएगा। सैलरीड पर्सन का जो माइंडसेट होता है वो कैसा होता है, वो ना तो कुछ स्टार्ट कर सकता है, खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकता है, ना तो वो जॉब जॉब से क्विट कर सकता है। क्यों? क्योंकि you know inflation की वजह से, महंगाई की वजह से, खर्चों की वजह से, फैमिली में uh, अगर कोई मेंबर बढ़ता है तो फिर खर्चे बढ़ने लगते हैं, या फिर कोई शादी, कोई ब्याह, कोई अनएक्सपेक्ट अनएक्सपेक्टेड थिंग्स होती हैं, तो उसकी वजह से सेविंग्स के नाम पर कुछ नहीं हो पाता है, बंदा बचा नहीं पाता है, तो you know कुछ स्टार्ट करना बहुत मुश्किल होता है और हमेशा इसी जॉब ट्रैप में फंसा रहता है, राइट। बट स्टार्ट तो करना पड़ेगा। तो उसके लिए दोस्तों जहां आप जॉब करते हैं, मेरी बात को समझने की कोशिश करें, जहां आप जॉब करते हैं वो लोग क्या करते हैं, वो तो वो तो you know salaried mindset वाले लोग हैं नहीं, वो तो जॉब नहीं करते, वो तो खुद एक बिजनेसमैन है, एक इन्वेस्टर है, राइट, इन्वेस्टर है, बिजनेसमैन है, या फिर अच्छे अच्छे पदों पर हैं, या फिर वो you know लोगों को मैनेज करते हैं, राइट, वो लीडर्स हैं, they are leaders. क्या कहते हैं, अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में बोलूँ तो वो लीडर्स हैं, राइट, वो आपको लीड कर रहे हैं एंड वैल्यू जनरेट कर रहे हैं। तो दो चीज़ें, you know आप एक वैल्यू ड्रिवन हो जाएंगे, वैल्यू ड्रिवन, राइट, आप सैलरीड माइंडसेट नहीं आपका रहेगा, वैल्यू ड्रिवन, और आप हो जाएंगे दोस्तों वैल्यूड, और वैल्यू ड्रिवन कहने का मतलब हो जाएंगे, और आप रिजल्ट ओरिएंटेड रिजल्ट ओरिएंटेड हो जाएंगे। आप रिजल्ट के बेस पर आपको you know result मिलेंगे, you know आप रिजल्ट प्रोड्यूस करेंगे, किसी को वैल्यू प्रोवाइड करेंगे, तब जाकर के आपको you know in return आपको uh, फ़ायदे मिलेंगे in terms of money, in terms of fame, in terms of you know happiness, right. तो दोस्तों करना करना क्या है, राइट, बिजनेस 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 ऐसा आपको क्या दे देगा जो कि आप जॉब से बाहर निकल सकते हैं। मैं आपको कहूँगा दोस्तों कि आप जॉब के साथ में ही अगर आप you know बिल्कुल क्विट नहीं कर करना चाहते तो आप जस्ट स्टार्ट करें, आप एज ए साइड हसल इन चीज़ों को लेकर के चलें, राइट। The term is, जो पॉइंट है वो है, या तो आप you know एक हाई टिकट सेल्स पर्सन बने, या तो आप एक हाई टिकट हाई टिकट में डील करें। कहने का मतलब है हाई वैल्यूड प्रोडक्ट्स को सेल आउट करें, उसमें उस या फिर उस बिजनेस में जाएं। जैसे दोस्तों प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी डीलिंग में आप जाएं, राइट, प्रॉपर्टी सेल करें, ऐसे किसी बिजनेस में जाएं, या फिर आप यूज्ड कार, या फिर आप जैसे न्यू कार्स कंपनी में मारुति, हुंडई, you know इनों के प्रोडक्ट लाखों करोड़ों के होते हैं, या फिर आप ज्वेलरीज में जाएं, you know diamond sell out करें, गोल्ड गोल्ड में डील करें, राइट, ये भी हाई टिकट प्रोडक्ट हैं। इसके अलावा भी आप you know software software आप सेल आउट करते होंगे तो सॉफ्टवेयर भी बहुत महंगे महंगे होते हैं। कहने का मतलब है हाई टिकट प्रोडक्ट, राइट। दूसरा दोस्तों जो है you know high volume, high volume मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में, जिससे हो गए दोस्तों होलसेलर, उनका मार्जिन होता है पैसे भर का, लेकिन वो वॉल्यूम में सेल करते हैं या वॉल्यूम में परचेज करते हैं तो उनकी परचेजिंग भी सस्ती होती है और आ, वो बेचते भी you know end of the day जो आ, पैसा जो आता है उनके पास में वो एक बहुत अच्छा अमाउंट होता है, एक डिसेंट अमाउंट होता है, राइट। तो दोस्तों आ, दो दो मैं ऐसे लीडर आपको बता देता हूँ, दो जो रिचेस्ट मैन है। एक तो अभी अभी you know in twenty twenty three Bernard Arnault, right, जो लुई विटॉन के साथ में सत्तर बड़े ब्रांड्स के साथ में दोस्तों दुनिया के सबसे अमीर आदमी हैं आज की डेट में। आज की डेट में आ, जो आ, जो दोस्तों सिर्फ पॉपुलेशन का you know seven eight billion लोग इस धरती पे हैं, उनका सिर्फ एक परसेंट ऑडियंस को टारगेट करते हैं, जो सिर्फ you know rich rich people को वो टारगेट करते हैं। वो निन्यानवे परसेंट लोगों को छोड़ देते हैं, उन्हों को अपना सामान नहीं बेचते हैं, तो महंगा बेचते हैं। दूसरी तरफ दोस्तों सबसे सस्ता सस्ता आ, सामान करके बेचने वाले हैं दोस्तों सैम वॉल्टन, राइट, जो वॉलमार्ट के you know founder थे, फाउंडर हैं। वॉलमार्ट दोस्तों किसी भी चीज़ को इतना सस्ता करके बेचते थे कि कंपटीशन खड़ा ही नहीं हो पाता था। वो हाई वॉल्यूम में ख़रीदते थे, कुछ ऐसी टैक्टिक्स लगाते थे, तो वहाँ पर उनके स्टोर्स हमेशा फुल रहते थे। आ, आप उनकी बुक्स वगैरह वीडियोस भी आप देख सकते हैं, राइट। तो दोनों के दोनों रिचेस्ट मैन की कैटेगरी में आते हैं। वो क्यों आते हैं? या तो आप हाई वॉल्यूम में डील कीजिए या फिर आप हाई टिकट में डील कीजिए। आप सपोज करें अगर आप ऐसा करेंगे तो अगर आप किसी बिजनेस में भी हैं, आप मान के चलिए आप जॉब भी करते हैं, तो दोस्तों अगर आप किसी प्रॉपर्टी की डील को मैच्योर करते हैं, क्लोज करते हैं, तो आपको कमीशन ही फाइव सिक्स फिगर्स में आपको मिलने वाला है। अगर आप मान के चले महीने में आपकी दो तीन डीलें भी मैच्योर होती हैं, क्लोज होती हैं, तो आपको you know कितना टाइम लगेगा, आप फुल आप पूरा टाइम अपनी फैमिली के साथ में स्पेंड कर पाएंगे एंड आप जो मर्जी चाहे अपनी हॉबीज़ पे वर्क कर पाएंगे, अपनी you know और भी काफ़ी सारी चीज़ें ट्राइंग ट्राई कर पाएंगे because आपके पास टाइम होगा।
और
एंड ऑफ the day दोस्तों uh, हो सकता है कि आपका एक ही डील में you know तीन चार महीने का तीन चार महीने का आपका पूरा का पूरा uh, पैसा आ जाए। तो आप सपोज करें कैसा होगा। सीरियसली मैं जो भी बोल रहा हूँ अपने एक्सपीरियंसेस के बेस पे बोल रहा हूँ।
मुझे लगता है।
कि कहीं ना कहीं ये वीडियो आपका ज़रूर आपकी ज़रूर मदद करेगा, because मैं चाहता हूँ कि जो मैंने चीज़ें देखी हैं उनसे लर्न करके, सीख करके लोग आगे बढ़ेंगे, आप मेरे भाई आगे बढ़ेंगे, इंडिया आगे बढ़ेगा, राइट। तो अपनी नॉलेज को शेयर मैं इसीलिए कर रहा हूँ ताकि शायद आपकी मदद हो सके। बाकी दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करके अपना प्यार दिखाएं, because we need your lovely support.